नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है एक वाटर प्यूरिफायर करके देजा पानी इसके अंदर लगाया हुआ है अब देख सकते हैं सब्सक्राइब लगाया है कि पूरा मशीन में आपको पहले बार से दिखा देता हूं यह तीन बाउल है इसके अंदर एक दो तीन कि इसका पानी कहां से कहां जाएगा कौन से फेल्टर में जाएगा सब में आपको बता देता हूं पूरा सिस्टेम आप देख लीजिए यह दोस्तों पूरा SS स्कीड के अंदर आता है इसकी बोड़ी पूरी यह जो आप देख रहे हैं यह SS की बनी हुई है स्टेनलेस टील जो MS की बोड़ी आती है वैसी नहीं है इसको कभी काट वगेरा नहीं लगता है और सालों साल तक यह ऐसी रहती है यह SMPS लगा हुआ है SV है बड़ी वाली जोकि कमर्शल प्लांट में लगती है और यह ओरिजिनल पॉम्प है बेंक इसका जिसको दोस्तों मैंने देखा है मेरे करियर में कि पांच साथ साल तक इसको कुछ नहीं होता है कोई रिपारी की ज़रूत नहीं पड़ती है तो चली अब मैं आपको बताता हूँ यह दोस्तों यह जो बाउल है इसके अंदर पीपी स्पून फिल्टर है आप देख सकते हैं यह आपको खुल जाता है यहां से यह आप देख सकते हैं तो यहां से इन्पुट होगा पानी जाएगा फिर आएगा यह CTO में फिर यह GST मे आएगा यहां से और फिर आप देख सकते हैं पीछे से कनेक्शन यह दिया हुआ है यह जो है यह यहां से जा रहा है दोस्तों ओपर सीधा आएगा यह यह आप देख रहे हैं SV के अंदर आज आएगा SV से दोस्तों यह सीधा जाएगा पंप के अंदर पंप से सीधा यह आप देख सकते हैं यहां से पंप से सीधा बार निकल के पानी आ रहा है पीछे की तरफ मैं आपको दिखा देखा हूँ गुमा के अब हम पीछे जो है वो समझ लेंगे कैसे जा रहा है पानी यह लगा हुई है दोस्तों तक कि यह मेंबरेन inhale इसके अंदर पानी और यह मेंबरेन के अंदर पी जाया गा इसका अदर डो ड्राली गई है ADG, PDG यह आप देख रहे हैं यहाँ पर यह Membrane से अंदर आ रहा है यह यह पानी और यह यहाँ से Reject के अंदर से यह देख सकते हैं उपर जो है वो Fresh Water आएगा यहाँ से आप देख सकते हैं आपो दिखा रहा हूँ यह Fresh Water का है यह नीचे आप देख सकते हैं जो नीचे वाला है यह वाला और यह नीचे वाला देख आप Memorine Housing में आपो दिखा देता हूँ यह एक है उपर है Memorine Housing का और यह है नीचे जो उद्धा है वहाँ से आप Reject Water जाता है यह नीचे से भी आप देख सकते हैं दोनो Reject Water दोनो Reject होके यह Fr लगी हुई है Flow Restrictor यहां से आप पानी निकलेगा Reject Water जो Fresh Water है वो यहां से आप देख सकते हैं यह दूसरा हो गया और यह जो यह दोनो है Memorine Memorine से अंदर होके यह फिर आएगा Post Carbon Filter में यह Post Carbon Filter में आपको दिखा देता हूँ यह Lex Pure का मैंने डाला हुआ है Post Carbon Filter वैसा Equalive का भी आता है बट यह जो मशीन है इसके अंदर मैंने डाला हुआ है Lex Pure का और यहां से आप देख पाएंगे दोस्तों जो आपका मिंडल पानी है वो आएगा तो यह पूरा मशीन था दोस्तों मैंने आपको दिखाया और इसका जो एक्स्ट्रा केट आता है Installation के लिए वो मैं आपको दिखा देता हूँ यह दोस्तों इंस्ट्लेशन करने के लिए पूरा केट है यह आपका लग जाएक है नल के अंदर आप देख सकते है यह बड़ी वाली पाईप है दोस्तों और यह पाईप है छोटी वाली जो छोटी वाली पाईप है दोस्तों यहाँ पर लग सकती है पोस्तारबन फिल्टर में जासे आपका पानी आने वाला है यह जो पाइप है बड़ी वाली पाइप है आप देख सकते हैं यहां से यह लगे कि आपको इंपूट पानी देने के अंदर और यह जो है दोस्तों यह आप देख सकते हैं यहां पर यह पाइप लगेगा यह ऐसे और यह वाला जो पाइप है देख सकते हैं यह वाला पाइप यहाँ पर लगएगा ऐसे यह द्रीक से यह जाएका परनल के अंदर और यह पार्ट लगेगा ऊपर और यहां से आ यह वाल है चालूम बंध को तो दोस्तों ये है और यह लास्ट मैं आपको बता देता हूँ ये हैं ये यह आप देख सकते हैं spanner यह spanner से यहाँ इसको installation के time आपको खोलना हो यह आप पूरा tight करना हो फुल तो इससे यह पूरा completely tight हो जाएगा तो दोस्तों यह machine को खरीदने की link जो है मैं आपको दे रहाँ description के अंदर जासे आप खरी सकते हैं और मैं आपको link दे रहा हूँ Flipkart की और Amazon की जासे आप यह खरीद सकते हैं product को तो आपको यह दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो प्लीज आप यह वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर कुछ पूछना तो comment में आप लिख सकते हैं पूछ सकते हैं कुछ भी और इस वीडियो को शेर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ Facebook है कहीं पर भी और दोस्तों प्लीज चैनल को सस्क्राइब करना बुलना मत मैं आगे बहुत सारे ऐसे वीडियो लाने वालों आपके लिए Thank you very much